अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आज मैं आपको कॉस्ट एंड मैनेजमेंट Accounting का एक इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है inventory management, उसके इंट्रोडक्शन को दे रहा हूं। Inventory management आईकैप का एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है और ऑलमोस्ट हर अटेम्प्ट के अंदर आईकैप इस पे क्वेश्चन पूछ ही लेता है। Inventory management के अंदर हमें बहुत से मामला की प्लानिंग एंड कंट्रोलिंग करनी होती है ताकि कॉस्ट को कम किया जा सके, कंट्रोल किया जा सके। Inventory management का जो एक मेजर पोर्शन है वो बेस करता है हमारे एक मॉडल के ऊपर जिसका नाम है economic order quantity model. Practical life में हम लोगों को एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है कि जब inventory को हम परचेज करने के लिए जाते हैं, एक ऑर्डर के अंदर कितनी क्वांटिटी को परचेज करके लेकर आए, वो क्वांटिटी हमें डिसाइड करनी पड़ती है। वजह क्या है, अगर मैं बार बार परचेज करने जाऊंगा तो मेरी ऑर्डरिंग कॉस्ट बढ़ जाती है, और अगर मैं बल्क में परचेज करता हूं तो ऑर्डरिंग कॉस्ट तो बचवा लूंगा, लेकिन बल्क परचेजिंग के बाद उस inventory को मुझे लंबे अरसे तक होल्ड करना पड़ेगा। जब मैं उसको लंबे अरसे तक होल्ड करूंगा तो मेरी होल्डिंग कॉस्ट बढ़ जाएगी। ऑर्डरिंग और होल्डिंग कॉस्ट दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं। अगर मैं ऑर्डरिंग कॉस्ट को बचाने जाता हूं तो होल्डिंग कॉस्ट बढ़ रही है, होल्डिंग कॉस्ट बचाने जाता हूं तो मेरी ऑर्डरिंग कॉस्ट बढ़ जाती है। और मैं ये चाहता हूं ये सारी कॉस्ट मेरी मिनिमाइज हो जाए। ये मिनिमाइज करने के लिए EOQ model जो कि एक मैथमेटिकल फॉर्मूला है हमारी मदद करता है, हमें बताता है एक ऑर्डर में कितनी क्वांटिटी परचेज करके लाएं ताकि हमारी साल भर की ऑर्डरिंग और होल्डिंग कॉस्ट इन टोटल वो मिनिमाइज की जा सके। देन इसी inventory management के चैप्टर में हम लोग कुछ inventory के कंट्रोल लेवल भी डिस्कस करते हैं जो कि एग्जाम में फ्रीक्वेंटली पूछे जाते हैं। उनमें सबसे इंपॉर्टेंट लेवल जिसको हम कहते हैं री ऑर्डर लेवल। री ऑर्डर लेवल हमें यह बता रहा होता है कि आपके पास कितनी inventory रह जाए, अब आपको नया ऑर्डर प्लेस कर देना चाहिए। ऑर्डर अगर वक्त से पहले प्लेस कर दिया तो inventory आपके पास जरूरत से ज्यादा आ जाएगी। पिछली स्टॉक बचा हुआ है, नया स्टॉक और आ गया, inventory बढ़ जाएगी, होल्डिंग कॉस्ट अननेसेसरी आपकी बढ़ जाएगी। और अगर ऑर्डर आपने लेट प्लेस करा, फॉर एग्जांपल सप्लायर आपको फाइव डेज में डिलीवरी देगा और बैकअप के अंदर सिर्फ दो दिन का स्टॉक रखा हुआ है, तो फिर तीन दिन का स्टॉक कहां से पूरा करोगे? स्टॉक आउट हो जाएगा। स्टॉक आउट होने से प्रोडक्शन की एक्टिविटी बंद हो जाएगी। इस किस्म की प्लानिंग inventory management के चैप्टर में हम समझते हैं, स्टूडेंट को समझाते हैं ताकि एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन को हम टैकल कर सकें। ठीक है बेटा, इस चैप्टर की अच्छी सी प्रैक्टिस करने के लिए और कॉन्सेप्ट को अच्छा सा समझने के लिए आप हमारी क्लासेस को ज्वाइन करें, TSA को ज्वाइन करें, जहां पे इंशाल्लाह ये और इस जैसे बाकी चैप्टर आपको पढ़ाए जाएंगे अच्छी प्रैक्टिस के साथ, ताकि आप अपने पेपर को पास कर सको। Thank you.